हेलो एवरीवन, सो आज हम लोग लूसेंट मैकेनिक्स का lecture 3 पढ़ेंगे। जो, अ, lecture, अ, 2 और 1 अटेंड नहीं किया है वो पिछले वीडियो में जाके देख सकते हैं, अ, क्योंकि इसके बाद से जो lecture अभी स्टार्ट हो रहा है ये पूरा पूरी डिपेंड है lecture 1 और lecture 2 का, <clears throat> तो उसको भी आप लोग देख लीजिए। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। और स्टार्ट करने से पहले जो जो इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो सब्सक्राइब कर, कर ले और अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि उसका भी फ़ायदा हो सके। तो चलिए हम लोग <clears throat> स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग, अ, यूनिट्स पढ़ चुके थे, अ, fundamental units and derived units. तो चलिए अब हम लोग, अ, एक एक फंडामेंटल्स यूनिट्स को देखेंगे। तो पहला है units of length. Units of length, पहला हम लोग का है units of length. So units of length क्या होता है? तो लेंथ का यूनिट जो ऐसा यूनिट है, इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स जो हम लोग पढ़े थे, ऐसा यूनिट वो क्या होता है? ऑफ लेंथ। लेंथ का ऐसा यूनिट क्या होता है? तो हम लोग जानते हैं सबको मीटर। ओके, तो ये था आपका ऐसा यूनिट। <clears throat> तो जो मीटर, जो स्टैंडर्ड जो है 1 मीटर, वो क्या होता है? 1 मीटर का डेफिनेशन क्या है? सबका कुछ ना कुछ डेफिनेशन है। तो 1 मीटर का डेफिनेशन क्या होता है कि <clears throat> distance travel by light in vacuum. अगर जो, अ, डिस्टेंस जो हम ट्रेवल कर रहा है कितना सेकंड में, तो one by two nine nine seven nine two four five eight इतना सेकंड में जो लाइट किसी वैक्यूम में ट्रेवल करता है, कितना दूरी तय करता है, वो हो गया 1 मीटर। ओके, तो हम लोग लिख सकते हैं distance travelled, travelled by light in vacuum in one by two nine nine seven nine two four five eight second. ये तो डिसाइड किया गया कि इतना सेकेंड में जो लाइट कितना डिस्टेंस ट्रेवल करता है वही है 1 मीटर। ओके, तो ये है आपका एक मीटर का डिफिनेशन। तो अब चलिए मीटर का कुछ सब यूनिट्स के बारे में देखते हैं। जैसे सब यूनिट्स ऑफ मीटर क्या क्या हो जाएगा। सब यूनिट्स मीन्स जो इसका छोटा यूनिट्स है, जिसमें जैसे सेंटीमीटर हो गया, मिलीमीटर हो गया, माइक्रोमीटर हो गया, नैनोमीटर हो गया, तो ये सब क्या है, उसका सब यूनिट्स। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं एक कि सेंटीमीटर और मीटर में क्या रिलेशन है। तो याद रखिए कि hundred centimetre is equal to one metre, okay. और ये एम एम था ना, और one thousand M M is equal to is equal to one metre. और माइक्रोमीटर मीन्स टेन का पावर माइनस सिक्स, टेन का power minus six metre is equal to one metre. और नैनोमीटर मीन्स टेन का पावर माइनस नाइन मीटर, टेन का power minus nine metre means one metre. This is centimetre, millimetre, this is micrometre, micrometer को म्यू से डिनोट कर सकते हैं, this is nanometre, okay. Means ये प्लस में हो जाएगा। तो अगर हम लोग आ, ऐसा लिख सकते हैं कि one metre is equal to ten का पावर माइनस नाइन नैनोमीटर, इस टाइप से हम लोग लिख सकते हैं, ओके। और जैसे कि one metre is equal to ten का पावर माइनस सिक्स माइक्रोमीटर, ओके। तो ये था आपका सब यूनिट्स। अब हम लोग कुछ मल्टीपल्स के बारे में देखते हैं, मतलब मीटर्स का multiples. So multiples of metre, multiples of metre. So multiple क्या क्या हो जाएगा, तो इसका बड़ा यूनिट जैसे किलोमीटर, उसके बाद मेनली होता है इससे ज़्यादा बड़ा यूनिट जो है मीटर में नहीं लिया जाता है, उसके अगर उससे भी ज़्यादा लेना है तो वो और भी चीज़ है, लेकिन बस यही है सबसे बड़ा यूनिट। तो वन के किलोमीटर इज इक्वल टू होता है वन थाउजेंड मीटर, ओके।
तो ये है आपका मल्टीपल यूनिट्स ऑफ मीटर। और कुछ non metric units of length, कुछ नॉन मैट्रिक्स यूनिट, यूनिट को हम लोग देखेंगे तो उसमें क्या क्या आता है, चलिए हम लोग देखते हैं। तो non metric, non metric unit of length, non metric में क्या सबसे पहले हम लोग देखेंगे astronomical unit. Astronomical unit, astronomical unit क्या होता है? तो ये जो है इसका डेफिनेशन है कि distance between earth and sun, earth और सन के बीच में जो डिस्टेंस है, ये है अर्थ और ये है सन, इसके सेंटर के बीच का जो डिस्टेंस है ये क्या है, इसको बोला जाता है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। कोई दिक्कत? तो अब हम लोग देखते हैं कि वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट मतलब अर्थ के सेंटर और सन के सेंटर के बीच का डिस्टेंस कितना होता है। तो ये होता है, याद रखिएगा, ये one point four nine six into ten का पावर इलेवन मीटर, बस इतना ही याद रखना है। वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट बराबर, बराबर होता है one point four nine six into ten का पावर इलेवन मीटर। ओके, तो ये था आपका एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट। अब हम लोग नेक्स्ट नॉन मैट्रिक यूनिट्स में देखते हैं। दूसरा है light year. Light year, so light year क्या होता है? तो याद रखिए कि लाइट एक ईयर में किसी वैक्यूम से जितना डिस्टेंस ट्रेवल करता है वो होता है लाइट ईयर। क्या बोले? ये क्या है? डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस का यूनिट है, हमेशा याद रखिए। Distance travelled, travelled by light किसमें? In a vacuum, vacuum in one year. एक साल में, एक साल में लाइट वैक्यूम में जितना डिस्टेंस ट्रेवल कर सकता है वो होता है क्या? Light year. तो एक light year is equal to one light year is equal to होता है nine point four six into ten का पावर फिफ्टीन मीटर।
एकदम याद रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। One light year is equal to nine point four six into ten के पावर फिफ्टीन मीटर। और ये किसका यूनिट है? डिस्टेंस का। एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट हो गया, लाइट ईयर हो गया, ये सब क्या है? डिस्टेंस का यूनिट है। कभी भी टाइम का यूनिट नॉट, कभी भी मान नहीं दीजिएगा, क्योंकि कहीं भी पूछा जाए ये डिस्टेंस का यूनिट है। किसका यूनिट है? डिस्टेंस का, लाइट ईयर। ओके, तीसरा हम लोग देखते हैं पार्सेक। तो पार्सेक क्या होता है? तो पार्सेक होता है कि जैसे कि अर्थ इस टाइप का होता है, थोड़ा सा नारंगीकार, तो इसका एक मेजर एक्सिस जो लंबा वाला है उसको बोला जाता है मेजर एक्सिस, और जो छोटा वाला डिस्टेंस उसको माइनर एक्सिस बोला जाता है। ओके, तो पार्सेक क्या होता है कि अ, एक सेकंड में, एक सेकंड में वो कितना, एक सेकंड मीन्स इसका एंगल होता है, जे जैसे कि हम इसका पूरा अच्छा से डिटेल्स बता रहे हैं कि जैसे डिग्री, एक हम लोग पढ़े हैं डिग्री, डिग्री जैसे 90 डिग्री, 45 डिग्री, 35 डिग्री, डिग्री से छोटा यूनिट होता है मिनट। याद रखिए कि डिग्री से छोटा यूनिट में आता है मिनट, मिनट्स, और उससे छोटा यूनिट में आता है सेकंड। ये सब एंगल का यूनिट है, डिग्री, मिनट, सेकंड। आपको लगेगा कि मिनट्स और टाइम का यूनिट है, टाइम का भी है लेकिन डिग्री का भी यूनिट मिनट सेकंड में आता है। तो इधर एक सेकंड, ये एक डिग्री जो है, ये कोण, ये कोण जो होगा एक सेकंड है, ठीक है। एक सेकंड में, वन सेकंड डिग्री में, वन सेकंड डिग्री में जो डिस्टेंस ट्रेवल करता है, ये जो ट्रेवल है, ये, ये जो डिस्टेंस है, इसको बोला जाता है पार्सेक। समझ में आ गई? याद रखिएगा कि डिग्री का छोटा रूप इससे जस्ट जैसे मीटर का होता है उसके बाद जो छोटा होता है सेंटीमीटर होता है, उसका बाद मिलीमीटर होता है, वैसे डिग्री का अगर देखा जाए तो डिग्री का इसका जस्ट छोटा होता है मिनट्स और उससे छोटा होता है सेकेंड। ओके, तो <clears throat> इसमें कोई बड़ी चीज़ नहीं है, बस जो बता रहे हैं उसको याद रखिए कि इसमें सेकंड जैसे है तो सेकंड हो गया, तो ये जो है डिग्री, ये एक डिग्री को शो कर रहा है, सेकंड जो है डिग्री को शो कर रहा है। तो ये जो आ, इतना सेकंड में, वन सेकंड में जो ये डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, मान लीजिए घूम रहा है, तो ये डिस्टेंस जो ट्रेवल कर रहा है इतना सेकंड, इतना एंगल पे, तो ये इतना जो डिस्टेंस आ गया, ये डिस्टेंस बोला जाता है पारसेक। तो पारसेक भी क्या है, एक डिस्टेंस का ही यूनिट है। तो याद रखिए one parsec is equal to, parsec is equal to, one parsec is equal to होता है three point zero eight into ten का पावर सिक्सटीन मीटर। याद रह जाएगा, three point zero eight into ten का पावर सिक्सटीन मीटर, और जो कि होता है, जो कि होता है थ्री, कितना होता है इसका जो three point two six light year के बराबर होता है। मतलब क्या हो गया, पार्सेक जो हो गया वो लाइट ईयर से भी बड़ा है, कितना three point two two six times ज़्यादा है पार्सेक। तो पार्सेक भी एक क्या है, डिस्टेंस का ही यूनिट है। तो ये दोनों याद रखिएगा, कितना कितना मीटर में कितना होता है और लाइट ईयर में वो कितना गुना ज़्यादा है, तो three point two six times ज़्यादा है। तो ये हो गया आपका पार्सेक। अब आते हैं हम लोग एंगस्ट्रॉम्स क्या होता है, एंगस्ट्रॉम्स एंड फर्मी, ये भी एक क्या है, यूनिट्स है आपका, नॉन मैट्रिक यूनिट्स है। तो चलिए देखते हैं। एंगस्ट्रॉम को डेनोट करते हैं किससे, एंगस्ट्रॉम, एंगस्ट्रॉम को डेनोट करते हैं ए डिग्री, इस टाइप से हम डेनोट करते हैं। मीन्स ये इधर नहीं होगा, ये ऐसे ऐसे डेनोट करते हैं, ठीक है। तो one angstrom is equal to होता है, one angstrom is equal to होता है टेन का power minus ten metre. Okay, ये है एंगस्ट्रॉम और कुछ भी नहीं। उसके बाद एक है fermi, fermi, fermi means ten का पावर माइनस फिफ्टीन, इसको एफ से डिनोट करते हैं। याद रखिए one fermi is equal to ten का power minus fifteen metre. Okay, ये फर्मी, ये दोनों याद रखिएगा। ये जनरली यूज होता है न्यूक्लियर साइंस में।
ओके, और एंगस्ट्रॉम हमेशा लाइट में यूज होता है, इतना एंगस्ट्रॉम। ओके, तो ये चीज था आपका non metric units of length. तो अब चलिए हम लोग जैसा कि ये मीटर का देख लिए, अब हम लोग मास का देखेंगे। यूनिट्स ऑफ मास, मास का क्या क्या यूनिट होता है? तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं ऐसा यूनिट। ऐसा यूनिट मास का क्या होता है? मास का ऐसा यूनिट क्या है? तो सबसे पहले है किलोग्राम, किलो जिसको हम लोग बोलते हैं केजी। ओके, तो ये था तुम आपका ऐसा यूनिट ऑफ मास। तो अब एक केजी क्या होता है, एक केजी का क्या डेफिनेशन देंगे हम लोग, क्योंकि ये सब स्टैंडर्ड है, इन लोग का कुछ अलग से डेफिनेशन नहीं है। एक केजी हम लोग किसको मानते हैं, स्टैंडर्ड इसका क्या है? तो याद रखिए कि ये जो है एक केजी जो डिफाइन किया गया है, ये एक रॉड है, कुछ भी नहीं है, एक रॉड है। ओके, किसका बना हुआ है? प्लेटिनम, प्लेटिनम प्लस इरिडियम, एक एलॉय है। ये क्या है? एक एलॉय है जो प्लेटिनम और इरिडियम से मिलके बना हुआ है। बस इसी का ऐसा ही एक रॉड बना के रख दिया गया है जिसका वेट है वन के जी, बस और कुछ भी नहीं। ये कहाँ पर रखा गया है? पेरिस में। कहाँ है? पेरिस में। International bureau of weight and measures, वो पेरिस में स्थित है। तो इस एक, अ, इसको जीरो डिग्री सेंटीग्रेड में रख दिया गया है और उसी से हमेशा केजी का वैल्यू लिया जाता है, वही स्टैंडर्ड है। ओके, तो ये हो गया आपका, अ, वन के जी हम लोग के देख लिए। अब इसका सब यूनिट्स क्या होता है, मतलब छोटा यूनिट्स, इसका सब यूनिट्स क्या हो जाएगा? तो केजी से नीचे क्या आता है? ग्राम आता है, मिलीग्राम आता है, उसके बाद आपका हो गया सेंटीग्राम भी होता है, सेंटीग्राम भी होता है। ये सब जो यूज होता है किसमें? सोनार में यूज होता है, बहुत छोटा छोटा। तो मेन है ग्राम और मिलीग्राम। तो हम लोग जानते हैं वन के जी इज इक्वल टू कितना होता है? वन थाउजेंड ग्राम के बराबर होता है। और वन के जी इज इक्वल टू कितना मिली, कितना मिलीग्राम हो जाएगा? तो टेन का पावर माइनस सिक्स, टेन का पावर सिक्स मिलीग्राम हो जाएगा। और अगर हम इस टाइप से लिखें one milligram is equal to ten का पावर माइनस सिक्स के जी हो जाएगा। तो ये सब चीज़ है।
ओके, अब मल्टीपल यूनिट में क्या क्या हो जाएगा? मल्टीपल यूनिट में मीन्स इससे बड़ा यूनिट में, तो केजी था, तो केजी के बाद हम लोग जानते हैं क्या होता है, सौ केजी को क्विंटल बोला जाता है, तो क्विंटल हो गया क्विंटल, तो वन क्विंटल इक्वल टू कितना हो जाए, हंड्रेड के जी होता है। उसके बाद क्या होता है, उससे बड़ा मैट्रिक टन, जिसको हम लोग ऐसे टन बोल देते हैं, तो हो गया मैट्रिक टन, ये होता है एक हज़ार के जी के बराबर होता है, तो इसको याद रखिए। ओके, तो ये था आपका यूनिट ऑफ मास। नेक्स्ट कुछ जैसे कि non metric units, non metrics, non metric unit, non metric unit, non metric unit में क्या आता है, तो जैसे हम लोग प्रोटॉन हो गया, इलेक्ट्रॉन हो गया, उसके बाद न्यूट्रॉन हो गया, ये सब का मास को हम लोग एक यूनिट से शो करते हैं। इसका मास बहुत ही क्या होता है, कम होता है, तो उसको हम लोग एक अलग से, आ, डेनोट करते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं ए एम यू, जिसको एटॉमिक मास यूनिट बोला जाता है। क्या बोला जाता है? Atomic mass unit, atomic mass unit. Okay, तो ये ए एम यू जो है एटॉमिक मास यूनिट, ये क्या है, नॉन मेट्रिक यूनिट है, किसका, मास का ही है। ये क्या होता है, one A M U equal to क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट है। One A M U equal to क्या होता है, तो याद रखिए C twelve, C twelve carbon twelve का, का वन बाय ट्वेल्व भाग, ठीक है। तो one by twelve part of C twelve, C twelve क्या है, कार्बन। एक होता है कार्बन ट्वेल्व और एक होता है कार्बन फोर्टीन। ये जो हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं और नहीं भी पढ़े हैं तो हम लोग जब केमिस्ट्री पहुंचेंगे तो बताएंगे आइसोटॉप्स और आइसोबार्स के बारे में, तो उससे मालूम चलेगा सी बारह और सी चौदह। सी बारह मतलब उसका जो वेट है एटॉमिक वेट ट्वेल्व है, और सी चौदह का एटॉमिक वेट फोर्टीन है, लेकिन उसका जो एटॉमिक नंबर जो है वो सेम है, लेकिन मास नंबर अलग है। तो वो सब हम बताएंगे बाद में कि उसको क्या बोला जाता है। तो अभी याद रखिए कि सी ट्वेल्व का वन बाय ट्वेल्व पार्ट को ही बोला जाता है A M U, one by twelve part of C twelve, बस दैट्स ऑल। ओके, इसका वैल्यू कितना होता है, तो one A M U is equal to होता है one point six five into ten का power minus twenty seven K G. Okay, one point six five into ten का power minus twenty seven K G, ये होता है one A M U. Okay, अब हम लोग जो बहुत ज़्यादा लार्ज मास होता है, बहुत ज़्यादा लार्ज मास, उसको हम लोग सोलर मास के टर्म में दिखाते हैं। सोलर मास क्या होता है? तो एक लार्ज यूनिट है, बहुत ही बड़ा, इसका वैल्यू होता है टू इंटू टेन का पावर थर्टी के जी। टू इंटू टेन का पावर थर्टी के जी को सोलर मास बोला जाता है। ओके, अब हम लोग ये तो हो गया, अब हम लोग टाइम का यूनिट के बारे में देखेंगे। अब हम लोग क्या देखेंगे, टाइम का यूनिट्स के बारे में देखेंगे। तो चलिए आज हम इतना ही रहने देते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग देखते हैं यूनिट ऑफ टाइम, उसके बाद यूनिट ऑफ टेम्परेचर, और बहुत ही मज़ा आएगा पढ़ने में। और जो जो हम पढ़ा दे रहे हैं इससे ज़्यादा कुछ पढ़ना ही नहीं है, पूरा साइंस कंप्लीट है। तो ओके, थैंक यू। तो एक बार हम फिर से बोल देते हैं, जो जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं कर ले, ताकि उसको सुबह सुबह नोटिफिकेशन मिल जाए, और अपने दोस्तों को भी शेयर करें और लाइक करें ताकि मोटिवेशन मिलते रहे। तो ओके, थैंक यू।